पिछले साल कन्या कुमारी से कश्मीर तक हमने यात्रा की यात्रा करनी पड़ी अगर मैं अपने आप से पूछता है 2004 में 2010 में 2014 में कि मुझे 4000 किलोमिटर कन्या कुमारी से कश्मीर चलना पड़ेगा मैं ऐसी बात सोच भी नहीं सकता था यह यात्रा शांत हो जाएं यह यात्रा हमें क्यूं करनी पड़ी क्यूंकि देश का जो कम्यूनिकेशन का सिस्टम है शाहिए वो मीडिया हो सोशल मीडिया हो वो आज देश के हाथ में नहीं है जन्ता के जो मुद्दे हैं बेरोजगारी हिंसा, नफरत, महंगाई किसानों के मुद्दे अगनीवीर के मुद्दे जवानों के मुद्दे वो मुद्दे आपको मीडिया में नहीं दिखाई देंगे तो हमें ने ये यात्रा करनी पड़ी क्योंकि और कोई चारा नहीं था देश के ध्यान को पकड़ने के लिए विपक्ष को चार हजार किलोमिटर और serio राहूल गांदी नहीं चला यह गल्थ फेही में मत रहिए कि यह राहूल गांदी चला है सब पार्टियों के सब विपक्ष के पार्टियों के लोग चले सब नेता हाय हिंदुस्तान का पूरा विपक्ष इन यात्राओं में शामिल हुआ शरतवार जी आए उद्धव जी आए, तेजेश वे आए सोशल मीडिया में भी आप गलत फेहमी में मत रहिए किसी ने कहा कि सोशल मीडिया एक रास्ता है सोशल मीडिया रास्ता नहीं उस पर भी कंट्रोल है अमेरिका की कंपनियों पर दबाव है तो काफी डिस्कॉशन होता है कि हम बीजेपी से लड़ रहे हैं कि लोग सोचते हैं कि हम सब एक राजनेतिक दल के खिलाफ लड़ रहे हैं कि देश भी सोचता है कि यह जो नेता स्केज पर बैठे हैं अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टी से हैं यह एक राजनेतिक पार्टी से लड़ रहे हैं यह सच नहीं है यह गलत है हम राजनेतिक पार्टी से नहीं लड़ रहे हैं और ये समझने की जरूरत है हिंदुस्तान के यवाओं को ये बात समझनी होगी कोई और कहता है ये सब लोग एक व्यक्ति के खिलाफ लड़ रहे हैं नरेंद्र मोदी के खिलाफ लड़ रहे हैं नहीं हम एक व्यक्ति के खिलाफ भी नहीं लड़ रहे हैं ना हम बीजेपी के खिलाफ लड़ रहे हैं ना हम एक व्यक्ति के खिलाफ लड़ रहे हैं एक व्यक्ति को चहरा बना कर उपर डाल रखा है हिंदु धर्म में शक्ति शब्द होता है हम शक्ति से लड़ रहे हैं एक शक्ति से लड़ रहे हैं अब सवाल उठता है वो शक्ति क्या है जैसे किसने यहां कहा राजा की आत्मा EVM में है सही है सही है राजा की आत्मा EVM में है हिंदुस्तान की हर संस्ता में है ED में है, CBI में है, Income Tax Department में है एक वरिष्ट नेता, नाम नहीं लेना चाहता हूँ इसी प्रदेश के एक वरिष्ट नेता कॉंग्रेस पार्टी को छोड़ते हैं और रो के कहते हैं, मेरी मा से रो के कहते हैं कि सोन्या जी मुझे शर्म आरी है मेरे में इन लोगों से, इस शक्ती से डरने, लडने की हिम्मत नहीं है मैं जेल नहीं जाना चाहता हूँ और ये एक नहीं है ऐसे हजारों लोग डराये गए हैं क्या आप सोचते हो शिव सेना के लोग, इन सी के लोग ऐसे ही चले गए नए जे शक्ती के मैं बात कर रहा हूँ उन्होंने उनका गला पकड़कर उनको बीजे पी एक ओर किया है और वो सब डर के गए हैं चार हजार किलोमेटर चला उसके बाद छे हजार किलोमेटर मनिपूर से महराष्टरा मुंबई धारावी क्या मैंने देखा क्या सुना मैं आपको समझा नहीं सकता शब्दों में नहीं बता सकता मैं आपको बोल रहा हूं तो बात याद आई मेरे पास एक युबा आता है जीप पर कुटता है सिक्योरिटी वाले उसको मारते हैं दवा कर मारते हैं तब भी वो आता है हाथ पकड़ता है आख में आसू मुझे कहता है राहूल जी मैंने तीन साल हर रोज सुभे रनिंग की पुल अप्स की, पुश अप की डंड बैटक सब कुछ मैंने किया मेरे दिल में देश भक्ती थी मैंने, मैं चाता था कि मैं लदाख में जाकर ठंड में जाकर ठंड में कापूं देश के दुश्मनों के सामने कापूं और एक दिन अगर मौका बने तो उनकी गोली भी खाऊं ये मैंने सोचा था राहूल जी अगनीवीर लागू कर दिया मेरे देश ने मुझे धोका दिया है नहीं तुम्हारे देश ने तुम्हे धोका नहीं दिया तुम्हारी सेना ने तुम्हे धोका नहीं दिया उसी शक्ती ने तुम्हे धोका दिया है नरेंद्र मोधी बाईयों और बेहनों सिर्फ मास्क है मुखोटा है जैसे ये बॉलिवुड के आक्टर हैं उनको रोल दिया गया है कि भाईया आज सुबह आपको ये करना है कल आपको ये बोलना है परसों आप ये करोगे सुबह उठके समुदर के नीचे जाओ चलो सी प्लेन में उड़ो 56 इंच के चाती नहीं है खोकला व्यक्ति है दारावी को देखिया आप मुझसे पूचा गया कि ये जो यात्रा होगी कहां से कहां होगी मैंने सोचा एक बात क्लियर थी मनिपूर से शुरू होगी क्यों वहाँ पे इसी शक्ति ने सिविल वार का महौल बना रखा है भाई भाई को मार रहा है गोली मार रहा है तो शुरुआ तो वहाँ से होगी और फिर मैंने सोचा अगर हिंदुस्तान को निया विजन देना है तो यात्रा धारावी में खत्म होगी ये हुनर का कैपिटल है हिंदुस्तान के टैलन्ट का स्किल का हुनर का कैपिटल है और इनको यहीं से मुंबई से इनके घनों से वो ही शक्ति इनको उठा कर बाहर भेक रही है एक साथ मिलकर वो ही शक्ति इन लोगों की जिन्दगी बर्बाद करने में लगी हुई है मैं आपको इस स्टेज से बता रहा हूँ चाइना में एक शहर है उसका नाम शेंजन है सच्चा मुकाबला उस शहर से है जो आपको मीडिया में कभी कोई नहीं बताएगा धारवी शेंजन का मुकाबला कर सकता है बैंक के दर्वाजे इन बच्चों के लिए खोलो इन बच्चों को सरकार की मदद करो और फिर देखो ये शेंजन का क्या करते है उठा के परे कर देंगे शेंजन को ये लोग मेड़िन मुंबाई, मेड़िन दारवाई, मेड़िन चाइना को उड़ा के हटा देगा परे कर देगा मगर नई 22 लोग है यहाँ पर 22 लोगों के पास उतना ही धन है जितना हिंदुस्तान के 70 करोड़ लोगों के पास है हिंदुस्तान में इंटरनेशनल एरपोर्ट खुलवाने के लिए साल लग जाते है दस दिन में शादी के लिए इंटरनेशनल एरपोर्ट खुल जाता है वो ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं है अगर दस दिन में शादी के लिए खुल जाता है, वो ठीक है, करना है करो मगर बाकी हिंदुस्तान में भी तो खोलो बाकी प्रदेशों में खोलो इन्होंने क्या गलती की है पचास परसेंट हिंदुस्तान की अबादी पिछड़े वर्थ की है पंद्रा परसेंट गलिद आठ परसेंट आदिवासी पंद्रा परसेंट माइनॉरिटी पाच परसेंट, साथ परसेंट गरीब जेनरल कास के लोग मीडिया के मालिकों की लिस्ट निका लिए नाम दिखा दीजे मुझे दलित का नाम दिखा दो, आदिवासी का नाम दिखा दो पिछड़े का नाम दिखा दो लिस्ट में एक नहीं मिलेगा आपको मैं ढून रहा हूँ महीनों से ढून रहा हूँ इनकी गलती नहीं बचारों की जैसे मोदी जी मुखोटे हैं जैसे उनका रिमोट कंट्रोल इनका भी है मीडिया में कोई नहीं हिंदुस्तान की सबसे 200 बड़ी कंपनियों के लिस्ट निकालिए मालिकों के लिस्ट निकालिए गरीब जैनरल कास्ट का व्यक्ति का नाम बता दो मुझे दलित का पिछड़े का किसी भी गरीब व्यक्ति का नाम बता दो किसी भी पिछड़े का नाम बता दो दोस्तो कंपनियों के मालिक के लिस्ट में नहीं मिलेगा नपे अपसर इस देश को चलाते हैं मैंने सिस्टम अंदर से देखा है मैं समझता हूँ सिस्टम को इसलिए मोदी जी मुझे ड़ते हैं सब कुछ देखा है मैंने सब समझता हूँ मैं अंदर बैठता था उसमें सालों में अंदर बैठा हूँ कोई नहीं चुप सकता मुझसे और मुझे दबावी नहीं सकते हैं मोदी जी को दबा सकते हैं तो 90 लोग है उसमें एक तीन पिछड़े तीन दलिक एक आदिवासी फॉर्स जेनरेशन गरीब जेनरल कास का मुझे दिखा दो उसमें एक नहीं मिलेगा बजट में सो रुपे खर्च होते हैं पिछड़े दलिक आदिवासी सब को मिला दो छे रुपे का अंधरने लेते हैं पॉलिसी कहां बनती है पॉलिसी ये 90 लोग बनाते हैं उसमें दो तीन सो और जोड़ दो उसमें पचास साथ अरपती जोड़ दो ये है सच्ची शक्ति जो हिंदुस्तान को चला रहा है और इससे आप कोई नहीं बचेगा आप मेंसे कोई नहीं बचने वाला यहां किसी ने EVM की बात की मैं आपको बता रहा हूँ EVM के बिना नरेंद्र मोधी चुनाव नहीं जीच सकता है इलेक्शन कमिशन से हमने कहा कि एक काम कीजिए विपक्ष की पार्टी को यह मशीने दिखा दीजिए खोल के हमें दिखा दीजिए यह कैसे चलती है हमारे एक्सपर्स को दिखा दीजिए इलेक्शन कमिशन नहीं दिखाता फिर हमने कहा देखिए इसमें से कागज निकलता है वोट मशीन में नहीं है वोट कागज में है ठीक है आप मशीन चलाइए मगर कागज के भी गिंती कर दीजिए election commission कहता है नहीं कागज की गिंती नहीं होगी क्यों नहीं होगी कैसे नहीं होगी system नहीं चाहता कि EVM की गिंती हो जाए क्यूं? क्यूंकि ये सिस्टम आपके धन को चोरी करने का सिस्टम है ये आप लोग GST देते हो उतनी ही GST देते हो जितना अधानी देता है 18% शर्ट पे देते हो उतनी वो देता है उसकी आमदनी लाकों करोड रुपे आपकी 50,000 रुपे और पिर देखो पैसा कहा जाता है कोई भी स्कीम देख लो फसल भी माई होजना देखो 35,000 करोड रुपे 16 कंपनियों को जाता है उसमें आपको एक दल इतनी मिलेगा एक पिछड़ा नहीं मिलेगा एक गरीब नहीं मिलेगा कानून यह 90 लोग मनाते है पैसा जाता है 16 कंपनियों में और जब हमारे किसान कहते है ओला गिर गिया बारिश हो गई बरबाद हो गई वो कहते हैं वहियन नहीं तुम्हें मुहावजा नहीं मिलेगा यह तुम्हारा है यहीं नहीं तुम्हें कैसे मिलेगा मर जाओ जाके नरेंद्र मोदी जी का काम आपके ध्यान को भटकाने का है कभी आपसे कहेंगे देखो देखो चाइना की ओर देखो पाकिस्तान की ओर देखो कभी मोबाइल फोन की लाइट आउन कर देंगे ठाली बजाओ कभी कहेंगे देखो मेरा अपमान कर दिया जैसे अभी किसी ने उनकी पत्नी के बारे में बोला अब कहेंगे देखो मेरा अपमान कर दिया ध्यान बटकाने के लिए अब देखना होगा मगर यात्रा में यह सब साफ दिख जाता है दर्द दिख जाता है दुख दिख जाता है 40 साल से सबसे दादा बेरोजगारी हिंदुस्तान में आज है मीडिया में आपको एक मिनट के लिए नहीं दिखता मोबाइल फोन आप देखते हो चाइना का मोबाइल फोन शर्ट करीदते हो चाइना की शर्ट जूते करीदते हो चाइना के जूते चाइना के युवा को फाइदा हो रहा है और किसको फाइदा हो रहा है और किसको फाइदा हो रहा है या आपने कभी पूछा अपने आपसे जब चाइना का यहां माल बिखता है सिर्फ चाइना को फाइदा नहीं होता हिंदुस्तान के अरब पतियों को भी फाइदा होता है भाहीं और बेनो इसलिए धारावी को कभी उठने नहीं देंगे इसलिए धारावी को सरकार यह सरकार कभी सपोर्ट नहीं दे सकती पुरा सिस्टम कंट्रोल में है जब इनकी पहले सरकार आई मैं आपको दिल की बाद बताता हूँ पहले इनकी सरकार आई अरुन जेटली मेरे पास आते है कमरे में वैठते है और मुझे कहते हैं राहूल यह जो लैंड एक्विजिशन का मामला है तुम इस पर मत बोलो क्यों नहीं बोलूं जनता का मामला है अगर बोलोगे तो तुमारे उपर हम केस लगाएंगे लगाओ केस मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता क्या कर लोगे मेरा इडी वाले आए पचास घंटे बैठा दिया अंत में पता है क्या बोलता है इडी का अपसर मुझे पता है क्या बोलता है कहता है राहूल जी आप किसी से नहीं डरते हो आप नरेंद्र मोदी को हरा सकते हो इडी का अपसर बोलता है मुझे मगर मैं राहूल गांदी नहीं हूँ आप यह मत सोचो कि मैं राहूल गांदी हूँ आप यह मत सोचो कि उद्व ठाक रहे हैं यह नहीं है यह हिंदुस्तान की अवाज है आप देखिए हर प्रदेश से यहां लोग बैटे हैं हर व्यक्ति ने अपनी हां बात रखी स्टालिन जी ने अपनी बात रखी सोरेन जी ने अपनी बात रखी ये हिंदुस्तान बोल रहा है नरेंद्र मोदी जी की मीटिंग देखिए वहाँ सिर्फ एक व्यक्ति बोलता है गटकरी जी परे हो जाते हैं माला के बाहर निकाल देते हैं उनको इसलिए हमने इसको इंडिया घटबंदन नाम दिया है ये हिंदुस्तान की रक्षा कर रहा है ये सब लोग डरे नहीं है ये सब लोग उसी सिस्टम का मुकाबला कर रहे है आज नरेंद्र मोदी के पास भरष्टा चार की मोनोपली है इलेक्टोरल बॉंड्स का सिस्टम निकाला मैं आपको समझाता हूँ यहाँ पे जो छोटे छोटे सडकों पे न एक्स्टॉर्शन चलता है हफते बाजी चलती है न वो नैशनल लेवल के गर रहे हैं ये लोग मैं बता देता हूँ चार तरीके की हो रही है एक पहले ये कॉंट्रेक्ट देते हैं सरकार कॉंट्रेक्ट देगी और सीधा परसेंटेज लेगी एलेक्टोरल बॉंड देख लीजिए उसमें साफ है कंपनी को कॉंट्रेक्ट मिलता है उसके एकदम बाद वो बीजेपी को हफता देना शुरू कर देती है दूसरा सीधा एक्स्टोर्शन एडी सीबी आई भेज देंगे जैसे यहाँ पर मुंबाई का एरपोर्ट इनको चाहिए था एडी सीबी आई भेजी एरपोर्ट किसी और को पकड़ा दिया सीधा एक्स्टोर्शन थीसरा शेल कंपनी जैसे यहाँ भी किसी ने कहा अमबेटकर जी ने कहा कंपनी की प्रॉफिट ही नहीं है और उससे ज़्यादा पैसा वो बीजेपी को दे रही है और चोथा कॉन्ट्राइक देने के पहले पैसा दो कॉन्ट्राइक लो देखिए मैं आपको एक बात कहता हूँ यहाँ मुंबई में किसी भी गुंडे को आप CBI, ED और इंकम टैक्स पकड़ा दो ठीक है वो हो रहा है वो ही हो रहा है एक व्यक्ति ने इनको पकड़ रखा है उनके पीछे एक और शक्ति है वो कह रही है भाई आप देखो हमें यह एरपोर्ट चाहिए आपका एरपोर्ट मुंबई का एरपोर्ट है ना आपने तो देखा CPI की इनकोईरी हुई और उसके एकदम बाद मुंबई एरपोर्ट अधानी जी को मिल गया तो मैं आपसे कह रहा हूँ किससे आपका नुक्सान हो रहा है नोट बंदी की GST लागू की जो इंदुस्तान का रोजगार का सिस्टम था उसको खतम कर दिया चाहते हैं कि हाँ सिरफ 20-25 कंपनियों का राज हो चाहते हैं कि यह जब छोटा धंदा चलाते हैं सबजी बेचते हैं चोटे-चोटे दुकाने चलाते हैं चाहते हैं यह सब खतम हो जाए और एक के बाद एक इनको खतम कर रहे हैं स्मॉलर भी मीडियम मैनुफैक्टरिंग जो है उसको सब को खतम कर रहे हैं यही लोग तो चाइना का मुकाबला कर सकते हैं जो स्मॉलर मीडियम इंडिस्री है वो ही तो चाइना का मुकाबला करेगी वो ही तो देश को रोजगार देगी उस नीव को ओड़ा रहे हैं और आपको खड़ा होना पड़ेगा आपके बिना काम नहीं बनने वाला आप हो भारत माता आप सब भारत माता हो और आपकी जिम्मेदारी बनती है हमारी जिम्मेदारी है मगर देश के युवाओं के भी जिम्मेदारी बनती है पूरा देश अगनिवेर के खिलाफ है मैं चार अजार किलोमेटर चला एक युवा ने मुझे नहीं कहा कि अगनिवेर अच्छा लगता है वो जो रो रहा था मुझे कहता है राहुल जी मैं नहीं जाओंगा मैं नहीं जाओंगा मैं अगनीवीर नहीं बनूंगा और फिर मुझे कहता है राहुल जी जहां पे पहले हम दोड़ने जाते थे वो सब खाली पड़ा है यात्राओं से मुझे बहुत सीखने को मिला दर्द भी हुआ चोड़ भी लगी मगर जो प्यार मिला दिल से जो प्यार मिला वो उसका कोई मुकाबला ही नहीं है मैं कह नहीं बता ही नहीं समझा नहीं सकता आपको और जो भी आप मुझसे करवाना चाहो जहां भी आप मुझे बुलाना चाहो मैं आपके लिए और इस देश के लिए हाजिर हूँ यह नफरत का देश नहीं है यह मुखबत का देश है नफरत जान मुच के फैलाई जा रही है नफरत इसले फैलाई जा रही है कि आप अपना ध्यान इदर उदर करो और आपके जेब में से आपका पैसा लूटा जाए चीना जाए तो नफरत को नहीं फैलने दो जैसे यात्रा से मेंसेज निकला हिंदुस्तान के दिल से मेंसेज निकला नफरत के बाजार में महबत की दुकान खोलो यह हमारे सब महापुर्शों ने कहा है गांदी जी ने कहा बुद्ध भगवान ने कहा राम जी ने कहा यहीं कहा अगर राम का बुद्ध का एक ही मेंसेज है नफरत के बाजार में महबत की दुकान खोलो धन्यवाद